गरे रूप्चार और सोखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा कारवर नुस्खा बताएंगे जिसके सेवन से आप पीलिया के रोग से पूरी तरह से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों आप तो जानते ही है कि बरसाथ के दिनों में रोगानों के फैलने से कई तरह की बीमारिया होने का खत्रा बढ़ जाता है और इनी बीमारियों में से एक है जोएंडिस जिसे हम पीलिया के नाम से जानते हैं इस बीमारी में व्यक्ति की त्वेचा से लेकर आखें, नाखून, पेशाव का रंग पिला हो जाता है और इसके साथ ही लिवर बहुत जादा कमजोर होकर ठीक से काम करना बंद कर देता है सिर्फ इतना ही नहीं रोगी की भूख धीरे धीरे कम हो जाती है और जी मचलाने की सिकायत होने लगती है और रोगी बहुत कमजोर हो जाता है अगर आपको लगता है कि आप पिलिय की चपेट में हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें हमने आपके लिए इसमें एक बहुती आसान और बहुती कारगर उपाय दिया है जिससे आप पिलिया के रोग से पूरी तरह से छुटकारा पा सकते है इस मुस्खे के लिए आप एक कप गरम दूद ले लीजे और उसमें आधा चमच कलोंजी का तेल मिला लीजे यह हमने इसमें मिलाया है आधा चमच कलोंजी का तेल कलोंजी का तेल डाल कर इसमें अच्छे से आप इसको ऐसे मिक्स कर ले और यह नुस्खा बनकर पूरीते से तयार है और इसके अलावा इसमें आपको कुछ भी नहीं मिलाना है कोई मीठा इसमें नहीं मिलाना है और ऐसे ही आपको ये दिन में दो बार सेवन करना है एक बार सुभे खाली पेट और एक बार रात को सोते समय दोस्तो सिर्फ एक हपते तक लेने से पीलिया रोग जड़ से समापत हो जाता है दोस्तो पीलिया से पीडित रोगी को खाने में मसालेदार और बहुत जादा घी तेल वाले चीजे और खटी वस्तूओं का उपियोग नहीं करना चाहिए इनसे परहेज करना चाहिए दोस्तो एक हपते के अंदर पीलिया रोगी पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएगा और दूसरी चीज हम आपको यह बता दें कि इस नुस्खे से आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा यह बहुत ही कारगर नुस्खा है और पीलिया एक बहुत खतरनाक रोग यदि इसका समय पर इलाज ना किया जाए तो यह जान लिवा भी हो सकता है दोस्तो आज के लिए सिर्फ इतना ही हमारी यह वीडियो और बताएगें उसका आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें और दूसरे लगों के साथ भी शेयर करें हम जल्दी फिल लोटेंगे कुछ नई मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ तब तक आप हचते रहें मुस्कुराते रहें और अपना खैल रखें